jammu kashmir में पिछले कुछ महीनों से आतंकी घटनाओं में इजाफा हुआ है। आए दिन केंद्र शासित प्रदेश में आतंकियों के देखे जाने की खबरें सामने आती रही हैं। रियासी आतंकी हमले के बाद से सेना ने आतंकियों के खात्मे के लिए हर तरफ सर्च ऑपरेशन चलाया हुआ है। इसी क्रम में बीते मंगलवार को Udhampur के बसंतगढ़ में हमले के बाद सुरक्षाकर्मी आज सर्च अभियान चला रहे हैं। jammu kashmir के बसंतगढ़ के खानीद इलाके में सुरक्षा बलों और आतंकियों के बीच मुठभेड़ के बाद से ही तलाशी अभियान जारी है। एएनआई द्वारा जारी एक वीडियो के अनुसार जवान घने जंगलों में हथियार लिए चौकन्ना खड़े नजर आ रहे हैं। जवानों ने घने जंगलों में चारों ओर पहरा लगाया हुआ है। जवान पूरी तरह सुरक्षा कवचों से कवर नजर आ रहे हैं। हालांकि वीडियो में मौसम का मिजाज ठीक नहीं दिख रहा है। जंगल में वर्षा और घनी धुंध सुरक्षा बलों के लिए अभियान चलाने में बाधा पैदा कर रही है। देर शाम तक आतंकियों को मार गिराने के लिए सुरक्षा बलों का सर्च एंड डिस्ट्रॉय ऑपरेशन जारी था। जानकारी के अनुसार पिछले एक सप्ताह से सुरक्षा बल जम्मू संभाग के बसंतगढ़ में आतंकियों का पता लगाने के लिए उनकी गतिविधियों पर नजर रखे हुए थे। मंगलवार को सुरक्षा बलों को खनेड के भाटिया इलाके में स्थित कब्रिस्तान के पास चार आतंकियों की छिपे होने की सूचना मिली। इसके बाद सेना, पुलिस और सीआरपीएफ ने पूरे इलाके को घेर कर ऑपरेशन शुरू किया। शाम करीब सात बजे दो आतंकियों और सुरक्षा बलों के बीच गोलीबारी हुई। सूत्र दावा कर रहे हैं कि कुल चार आतंकी हैं जो दो समूह में बटे हैं। बताया जा रहा है कि जिस क्षेत्र में ऑपरेशन चल रहा है वहां धुंध के कारण 25 से 30 फीट से आगे साफ नजर नहीं आ रहा है। Udhampur रियासी रेंज के DIG Mohammad Rayees Bhat ने एक्स पर बताया कि तड़के इलाके में संदिग्ध गतिविधि की जानकारी मिलने के बाद अभियान शुरू किया गया था। सुरक्षा बलों और आतंकियों के बीच आमना सामना भी हुआ है। अभी ऑपरेशन जारी है। army से जुड़ी इंफॉर्मेटिव वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जय भारत।